बेरबल कहानी बेरबल इंदे कदा बादशा के तेन प्रेश्ण चक्रवर्तिवडे मून छोदिंगल बादशा अकबर का दर्बार लगा हुआ था राजकार्य निप्ताते निप्ताते बादशा काफी ठक गए थे इसलिए उन्होंने मनोरंजन करके दिमागी ठकान उतारने का निश्चे किया उन्होंने दर्बारियों से तीन प्रश्ण पूछे जो इस प्रकार थे प्रहला, बेटा किसका अच्छा होता है? दूसरा, दाद किसका अच्छा होता है? और तीसरा, गुन कौन्त सा अच्छा होता है? अक्पर चक्रवर्थी उडे, कोट्टारत्तिल् राजय कार्यंगल परिहरिच्च, परिहरिच्च, राजावु वलरी शीनितनायरुन्दू अधु कुण्डु तेन्ने राजाविंडे संदोशित्तीनाय, राजाविंडे शेनंगल इरक्क्य वक्कुन्न दिनाय, राजावु राजसबेले आलुगलोडु मून चोधिंगल चोधिच्चु सभी दर्बारी बादशा के प्रश्णों पर माधा पच्ची करने लगे, एक दर्बारी उठकर बोला, आलिजाह लड़का राजा का अच्छा होता है, दान्त हाथी का अच्छा होता है और गुणों में विद्या प्रधान होती है उस दर्बारी की बाद का बादशाने कोई उत्तर नहीं दिया और चुप रहे, इससे स्पष्ट था कि वे दर्बारी के उत्तर से संतुष्ट नहीं हुए थे राजाविन्टे चोधित्ती नुल्ला उत्तरंगल यल्लावरू तीरयान तुडंगी राजिसदसिलुल्ला उरू आल एउन्नेल्ट निन्न राजाविनोड परन्णु राजाविन्टे मगनानेैं एट्ट्वुम् नल्लदु, पळ्यू कलील् आनयुडे पल्यानैं एट्वुम् नल्लदु, गोणंगल предлаг आरिवानैं एट्वुम् नल्लदु पक्षी राजावु अयालकु मरबडी उन्नुम नल्गीला, राजावु मावन्यम पालिच्च गुण्डे इरुन्नु। सब एल उल्ला आलुकलुडे मरबडी राजावीनी त्रिप्तम एल्ला एन्नु वेक्तम आयरुनु। तब वो दर्बारी अपने स्थान पर वापस बैठ गया। फिर दूसरा दर्बारी खड़ा हुआ और उसने उन तीनों सवालों का अपने हिसाब से उत्तर दिया। पर बादशा को उसका उत्तर भी पसंद नहीं आया। इसी तरह कई दर्बारियों ने उत्तर दिये। लेकिन बादशा ने किसी भी जवाब को पसंद नहीं किया। अंत में बादशा ने बीरबल की ओर देखा। बादशा का इशारा होते ही बीरबल अपने स्थान पर से बढ़कर है वीर्बल की बात सुनकर बादशा ने कहा वीर्बल अपनी बात साबेत करो तभी मैं तुम्हारी बात मानूंगा उद्धरं चेन्ण आ प्रामानी कि अधिंडी उध्तरं किट्टात तदुकोंड देन्य आ प्रामानी आ वेक्ती अध्देहत्ति इंदे स्थानति लेकत अन्ने इरुन्दू रेंडा मदाई आ सबीले ओर आल एलिंगे इट्टि निन्न अयालूडे अभिप्रायंगल परण्यू पक्षियादु चक्रवर्तीक्प अधु राजाविने इस्टपिट्टीला अधु पोलु पलबल आलुगळुम् अवरुडे अभिप्रायंगल परण्यू पक्षियादु उन्नुम् चक्रवर्तीक्प इस्टपिट्टीला अवसानं चक्रवर्ती बीरपैल्लिने नूख्यू राजावि बीरवलने नूख्ये उडणे तन्ने बीरवल बीरवलिंगे सान्दु निन्न एलिन्ने इट्टु निन्न परण्यू पशுவிंदे मगनान एत्तवु कुणं नल्ल्लु कुण गुणंग़िलुम् एत्तवु क्राधान धैर्यमान। बीर்珍बल पारणνηतु गेट्टे राजावु परण्यों नी पारंयतु तեղीक்कुका नी तեղीचाल नानदु अंगेकेरिक्कां। तब बीरबल ने कहा, आलिजा, गाय का बेटा इसलिए सबसे अच्छा है क्योंकि उसी के द्वारा धर्ती जोती जाती है, गोबर की खाद बनती है, जिससे खेती की तरक्की होती है और सभी को खाना मिलता है, हलका दांत अच्छा होता है क्योंकि उसी के द्वारा जमीन जोती जाती है जिससे पैदावर बढ़ती है और नकेवल मनुष्यों बल्की जान्वरों की भी बसर होती है अपोल बेर्बल परण्यू बूमिये उईदु मरिक्कुन्न दिनाल पशुविंडे मागनाने एट्ट्वूम नल्लदू अदु मात्रमल्ला चानकत्ति इन्डे वालम निर्मिक्कुन्नू अदिलूडे क्रिशिकल पूरो गिमिक्कुगेयूं एल्ला वर्कुम्बाक्षणम लेबिकुगेयूं चेयून्नू कालप पयुडे पल्लि नल्लदान कारणक्प अवनीलूडे पूमि उईदु मरिक्कुन्नू अदिनाल विलव वर्दि कुगेयूं मानिश्यर मात्रमल्ला मर्कंगलूं जीवि कुगेयूं चेयून्नू सब गुनों में हिम्मत सबसे बढ़कर है क्योंकि इसके बिना बीर बल हिम्मत को क्यों सब बेकार है जिसमें हिम्मत नहीं है, वो अपनी जिंदगी में तरक्की सबसे बढ़कर मानते हैं। नहीं कर सकता, यदि विद्वान में भी साहस नहीं है, तो वो अपनी विद्वत्ता का भी कोई फायदा नहीं उठा पाएगा। उसकी विद्वा भी बेकार हो जाएगी, बीरबल की व्याख्या से बादशा ही नहीं, बलकी दरबार में मौजूद सारे लोग भी पूरी तरह संतुष्ट हो गये। बादशा ने बीरबल को यथोचिते नाम देकर सभा समाप्त कर दी। एल्लागोणंगलिलुम् एट्ट्वूम् प्रदानं दायर्यमाने। कारणं, नमक्को उरुपाड आरिवुच्टा इट्टिक आरिमिल्ला, इस आरिवेल्लां रगल्डी पिकान दायर्यमेन। தயறிமowane गुणत्तील नम्के इट्ट्टुम् वेंडदु दायरेमान, दायरेमिल्लंकिल पिन्ने उन्नुमिल्ला, बीर्पेलिंटी विशीदी करण, चक्रवर्थीये मात्रमेल्ला, कोडधील हाजराय, आ सबीलिले यल्ला वरियुम् त्रिप्ति बडुत्ती, बीर्पेलिने बीर्पेलिने दायरीदीलुल्ला, सम्मानेंगलेल्ला, चक्रवर्थी कोड़ुत्ते, आयोगं अवसानिपीच्चू